नमस्कारम दोस्तों, आज हम जानेंगे कि कैसे छोटी छोटी घटनाओं ने व्यक्तियों के जीवन में महाक्रांति कर दी। कैसे छोटी सी घटना से व्यक्ति महाजागरण को, महाबोधि को उपलब्ध हो गए। ऐसी ही एक घटना है मीरा के जीवन की। मीरा के यहाँ कोई संत आते हैं और उनके यहाँ ठहरते हैं। वो अपनी झोली में एक कृष्ण की मूर्ति को रखे हुए थे। उस मूर्ति को निकालकर जब वो उसकी पूजा करते हैं, मीरा उस मूर्ति को देख लेती हैं और उस मूर्ति को देख करके मानो मीरा के जीवन में तो एक क्रांति घट गई। मीरा उस मूर्ति को देख करके रोने लगती हैं। उनके जन्मों जन्मों की स्मृतियां तरोताजा हो जाती हैं और उस मूर्ति को मांगने की जिद कर लेती हैं। वो मूर्ति बहुत सुंदर थी। वो मूर्ति सब मूर्तियों से बिल्कुल अलग थी। घर वाले समझाते हैं, उस साधु को भी लगता है कि कहां से मुसीबत में पड़ गए, ये तो मेरी कृष्ण की मूर्ति के पीछे पड़ गई है। वो वहां से जल्दी से जल्दी भाग जाता है। मीरा तो उस मूर्ति के पीछे ऐसी दीवानी हुई कि खाना पीना छोड़ दिया, सबसे बात करना छोड़ दिया, बस उसी मूर्ति के लिए रोए जाए रोए जाए। वो साधु कहीं दूसरे गांव में ठहरा हुआ था। रात में कृष्ण उसे सपना देते हैं और कहते हैं कि जिसकी मूर्ति है उस मूर्ति को उसको दे करके आ। वो तो हक्का बक्का रह गया, एकदम डर गया। वो तो सालों से कृष्ण की पूजा करता था, कभी उसे कृष्ण के दर्शन नहीं हुए थे, कभी ऐसी अनुभूति नहीं हुई थी। डर के मारे भागा भागा आधी रात में ही मीरा के यहाँ गया और उनके पैर छूकर उनसे माफी मांगी और कहा, मुझसे गलती हो गई, यह मूर्ति आपकी ही है। और उस मूर्ति को मीरा को दे दिया। और यह घटना मीरा के इस जीवन काल की कृष्ण के प्रति प्रेम की पहली घटना थी। उसके बाद में भी एक बार उनके पड़ोस में कोई शादी हुई तो मीरा ने अपनी माँ से कहा कि माँ, मेरी शादी कब होगी, मेरा वर कौन होगा, मेरा वर कैसा होगा। ये दिन भर गिरधर गोपाल की उस मूर्ति को अपनी छाती से लगा करके घूमती रहती थी। तो माँ ने मजाक मजाक में कह दिया कि तेरा वर तो गिरधर गोपाल है। और बस वहीं से वो मजाक में कही गई बात मीरा के लिए हकीकत बन गई और उसी दिन से मीरा ने अपना वर गिरधर गोपाल मान लिया।
ऐसी ही घटना रामकृष्ण परमहंस के जीवन में घटी। वो कहीं से आ रहे थे, 11 से 12 साल की उनकी आयु थी और उन्होंने काले बादल में और सफेद बगलों को जाते हुए देखा और वो वहीं पर बेहोश होकर गिर पड़े। 2-3 घंटे बेहोश रहे। घर वालों को बहुत चिंता हुई तो लोगों ने सलाह दी, जैसा कि लोग सलाह देते ही हैं, कि ऐसा करो कि इसकी शादी कर दो। रामकृष्ण परमहंस के पिता ने कहा कि हम तेरी शादी करना चाहते हैं। तो रामकृष्ण परमहंस ने कहा कि हाँ, हम शादी करेंगे, हमें शादी जरूर करनी है, जल्दी से जल्दी हमारी शादी करवाओ। रामकृष्ण परमहंस के पिता तो आश्चर्य में पड़ गए, क्योंकि हर पिता चाहता है कि बच्चा विरोध करे, क्योंकि वो विरोध करेगा और ये उसको समझाएंगे, उसको डांटेंगे तो इससे उनके अहम की पुष्टि होगी। लेकिन जब उनने कहा कि हाँ हम तो करेंगे, हमें जल्दी से जल्दी करनी है, तो उन्हें भी आश्चर्य हुआ कि कैसा लड़का है, समझ ही नहीं आ रहा। जल्दी से जल्दी उनकी शादी की व्यवस्था की गई और वो लड़की देखने जाते हैं बढ़िया सज धज के। उनकी माँ कुछ पैसे उन्हें दे देती हैं, वो पैसों को गिनते जा रहे हैं और चले जा रहे हैं और लड़की के घर पहुंचते हैं। लड़की सामने आती है तो जो पैसे अपने पास रखे थे वो पैसे लड़की के चरणों में रख करके लड़की के चरणों को छू लेते हैं और कहते हैं, तुम तो मेरी माँ हो। पिता ने डांटा कि क्या बेवकूफी करता है तू, बेवकूफियों पे बेवकूफियां करता चला जा रहा है। इन्होंने कहा आपको भले ही बेवकूफी लगती हो, लेकिन ये मुझे मेरी माँ लगती है। तो उनकी शादी तो हुई, लेकिन जीवन भर उस शारदा को वो माँ ही समझते रहे। एक घटना मैथिली के राजा नेमी की है। उन्होंने कभी भी कोई शास्त्र नहीं पढ़ा, उन्हें आध्यात्म में कोई रुचि नहीं थी। वो इन सबको बहुत झंझट समझते थे, बहुत दूर रहते थे। बुढ़ापे में एक बार उन्हें ज्वर ने पकड़ा, बहुत तीव्र ज्वर है, तड़फड़ा रहे हैं ज्वर में। रानियां ज्वर को शीतल करने के लिए केसर और चंदन का लेप कर रही हैं। तो रानियों के हाथ में जो चूड़ियां थीं वो चूड़ियां बजती हैं, उनकी ध्वनि इन्हें चुभती है और कहते हैं इन चूड़ियों को उतार करके फेंक दो, इनकी आवाज मुझे अच्छी नहीं लगती। रानियां सारी चूड़ियों को उतार देती हैं, एक एक चूड़ी हाथ में मंगलसूत्र के तौर पर रखती हैं। राजा ने देखा कि सारी चूड़ियां उतारने पर जब एक चूड़ी बची तो सारी ध्वनि समाप्त हो गई, सारा कोलाहल समाप्त हो गया। इसका मतलब एक में ही शांति है। जब अकेला बचता है कोई तभी वह शांति को उपलब्ध होता है, और वह बिना वेद शास्त्र पढ़ा हुआ व्यक्ति सब कुछ छोड़ करके जंगल चला जाता है, संन्यास ले लेता है। एक घटना सुमेध के जीवन की है। सुमेध के पिता की मृत्यु हो जाती है। वह अमरावत के बहुत धनी व्यक्ति थे।
उनके यहाँ करोड़ों अरबों की संपत्ति थी। जब मृत्यु उपरांत उनका मुनीम उन्हें सारी संपत्ति का ब्यौरा देता है, उन्हें सारी तिजोरियां दिखाता है जो हीरे जवाहरातों से भरी हुई हैं। मुनीम कहता है कि ये सारी तिजोरियां आपके पूर्वजों की, पुरखों की है, दौलत आपकी बढ़ती ही रही है, कभी कम नहीं हुई। तो वो रोने लगते हैं देख करके। इसका मतलब ये पीढ़ियों से होता चला आ रहा है, लोग मरते चले आ रहे हैं और यह दौलत किसी के साथ नहीं जा रही है। जब सब मरते चले गए, यह किसी के साथ नहीं गई, मेरे पिता के पिता चले गए, मेरे पिता चले गए, यह उनके साथ भी नहीं गई, तो फिर ये कैसे मेरे साथ जाएगी? और जो दौलत मेरे साथ नहीं जा सकती उसका मैं क्या करूंगा? और बस यहीं से सब छोड़ देते हैं और वैराग्य आ जाता है और जंगल में चले जाते हैं, संन्यास ले लेते हैं। तो दोस्तों, किसी भी व्यक्ति के साथ में कभी भी किसी भी घटना से जागरण हो सकता है। जैसे यहाँ कोई सामान्य व्यक्ति सोया हुआ हो, उसे कुत्ते की आवाज़ भी जगा सकती है, उसे पक्षियों की चहचहाट भी जगा सकती है, उसे रास्ते में निकलते हुए वाहन भी जगा सकते हैं, उसे कोई भी ध्वनि जगा सकती है यदि वह उठने को तैयार है। क्योंकि जगाने की कोशिश तो बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन जगने के बाद में भी व्यक्ति इधर उधर करवटें पलटता रहता है, वह बिस्तर नहीं छोड़ता है, और जो बिस्तर छोड़ देता है उसके जीवन में महाक्रांति हो जाती है। धन्यवाद।